Welcome to our channel pharma lectures. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे clobeta gm cream के बारे में और ये जानेंगे कि इसमें कौन कौन सी कंपोजिशन प्रेजेंट है एंड वो कैसे काम करते हैं हमारे स्किन इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, और ये भी जानेंगे कि हमें कौन से प्रिकॉशंस का ध्यान रखना चाहिए इस क्रीम को अप्लाई करते टाइम, और साथ ही में इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में भी जानेंगे।
clobeta gm cream, जिसका आज के टाइम में बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है और ये एक बहुत ही फ़ायदेमंद क्रीम है skin Infection के लिए। जैसे कि आप सब जानते हैं, ये जो skin Infection होता है वो बैक्टीरिया एंड फंगस की स्किन पर ग्रोथ होने की वजह से होता है और इस दौरान आपको रेडनेस, हल्का सूजन और खुजली वगैरह भी महसूस होती है। तो ये जो क्रीम है वो बैक्टीरिया एंड फंगस दोनों को ही किल करके skin Infection को ठीक करता है, तभी तो इसे लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। इस क्रीम के अंदर आपको 5 ड्रग्स देखने को मिलेगा, जैसे कि क्लोबीटासोल हो गया, neomycin, miconazole, zinc oxide and borax. Clobetasol एक स्टेरॉइड ड्रग है। ये प्रोस्टाग्लैंडिन के फंक्शन को इनहिबिट करता है, जिसकी वजह से हमारे स्किन में हुए रेडनेस, खुजली, सूजन वगैरह भी कम हो जाता है। नियोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है एंड आपको तो पता है कि एक एंटीबायोटिक बैक्टीरिया को किल करता है, जिससे इन्फेक्शन कम होके ठीक हो जाता है। माइकोनाजोल एक एंटी फंगल ड्रग है एंड ये फंगस को किल करता है, जिससे हमारे स्किन में हुए फंगल इन्फेक्शन ठीक हो जाते हैं। बोरैक्स एंड जिंक ऑक्साइड हमारी बॉडी में सिर्फ एक न्यूट्रिएंट्स का काम करते हैं। अब हम बात करेंगे इसके प्रिकॉशंस के बारे में। Kidney patient, liver patient, pregnant या ब्रेस्ट फीडिंग वीमेन जो हैं वो डॉक्टर की सलाह के बगैर इस क्रीम को यूज़ ना करें। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं इसे अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले आप अपने फिंगर को क्लीन कर लें, then उसके ऊपर थोड़ा सा क्रीम लेकर के अपनी इन्फेक्शन वाले प्लेस पर अप्लाई कर लें और उसे ड्राई रखना है, वहाँ पर कोई पानी वानी ना पड़े, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो किसी किसी को ये देखा गया है कि साइड इफ़ेक्ट्स भी होता है, जैसे कि बर्निंग हो गया, इरिटेशन, ईचिंग, रेडनेस वगैरह। अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट्स हो तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद हो तो इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.